Good morning my dear founders, I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। एंड आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गुरसमिंदर सर के द्वारा दिए गए लेटेस्ट अपडेट के बारे में। और ये अपडेट आप खुद भी जाके पढ़ सकते हैं बैक ऑफिस में। बैक ऑफिस लॉगिन करके अपडेट के टैब में जाइए, वहाँ पर आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो सबसे पहले वहाँ पर गुरसमिंदर सर ने एक बहुत ही अच्छी लाइन लिखी है यहाँ पर लास्ट फाउंडर के बारे में। लास्ट फाउंडर, जैसा कि हम सभी जानते हैं फ्रेंड कि पी टाइम के हिसाब से न्यू रजिस्ट्रेशन क्लोज हो गया था बाईस जून दो हज़ार बाईस को, और इंडियन टाइम के हिसाब से दोपहर के 23 जून 2022, मैं फिर से रिपीट करता हूं, इंडियन टाइम के हिसाब से दोपहर 23 जून 2022 बारह बजकर तीस मिनट से लेकर बारह बजकर चालीस मिनट के आसपास हमारा न्यू फाउंडर रजिस्ट्रेशन क्लोज हो गया था। तो वहां पर जो लास्ट में जो फाउंडर बने थे उनका नाम है बतीना लक्ष्मी देवी। बतीना लक्ष्मी देवी जो बारह बजकर उनतालीस मिनट पर लास्ट फाउंडर बनी थी। और ये चीज़ आप खुद भी जाकर अपने बैक ऑफिस में देख सकते हैं। जब आप बैक ऑफिस लॉगिन करेंगे तो सबसे पहले आपके पास डैशबोर्ड पर ही पॉपअप मैसेज आता है, उसको क्लोज कीजिए और डैशबोर्ड पर ही वेलकम फाउंडर्स फैमिली का एक ऑप्शन यानी कि एक सेक्शन आपको मिलेगा, उसमें आप देखिएगा वहाँ पर आठ दस फाउंडर के वहाँ पे लिस्ट आपको दिखाई देंगे। तो वो लास्ट में ही फाउंडर बने थे और सबसे लास्ट में यानी कि लेफ्ट साइड में अगर आप देखेंगे सबसे लास्ट में तो वहाँ पे बतीना लक्ष्मी देवी का वहाँ पे डिटेल आपको मिल जाएगा जो बारह बजकर उनतालीस मिनट पे दोपहर में ज्वाइन हुई थी, राइट। तो ये इन्फॉर्मेशन आप खुद भी जाके पढ़ सकते हैं। और इसके बाद सेकेंड लाइन यहाँ पर गुरसमिंदर सर ने टोटल नंबर ऑफ फाउंडर के बारे में बताया है। जैसे कि हम सभी जानते हैं जब हमारा 23 जून 2022 को क्लोज हुआ था इंडियन टाइम के हिसाब से, तो उस टाइम पे जो हमारा टोटल फाउंडर का नंबर था वो था चौदह लाख पचपन हज़ार सात सौ तिरानवे, राइट, आप सभी जानते होंगे। और इस टाइम पर आप सभी ये भी जानते होंगे कि जो हमारा टोटल नंबर था फाउंडर का, तो उसमें से कुछ नंबर डिक्रीज हुए हैं। इस टाइम पे जो अवेलेबल है वो है चौदह लाख तीस हज़ार एक सौ चौंसठ, यानी कि उसमें से पच्चीस हज़ार छः सौ उनतीस नंबर डिक्रीज हुआ है। इसका मतलब आप क्या समझते हैं फ्रेंड? इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर उनके बिहेवियर की वजह से, उनके अनएथिकल एक्टिविटीज़ की वजह से एंड निगेटिविटी को फैलाने की वजह से और भी बहुत सारी चीज़ें उसमें इंक्लूडेड हैं जिसकी वजह से ये नंबर डिक्रीज़ हुआ है। सो फ्रेंड्स, हम सभी यहाँ पर onpassive के फाउंडर हैं, हम सभी onpassive को बिल्ड कर रहे हैं अभी। तो यहाँ पर अपने बिहेवियर के रिगार्डिंग सारी चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए। हम एक दूसरे के साथ कैसे बिहेव करते हैं, कैसे बातचीत करते हैं, क्या कहते हैं, क्या सुनते हैं, क्या लिखते हैं, क्या पोस्ट करते हैं सोशल मीडिया पे, इन सारी चीज़ों को हमें ध्यान में रखना है। एंड कोई भी ऐसी अनएथिकल एक्टिविटीज़ नहीं करना है जिसकी वजह से आपको या फिर onpassive को कोई दिक्कत आ पाए। एंड कोई भी ऐसी नेगेटिविटी बाहर नहीं फैलानी है, ना ही आपको व्हाट्सएप ग्रुप में, सोशल मीडिया पे, किसी भी जगह आपको ऐसी नेगेटिविटी नहीं फैलानी जिसकी वजह से onpassive पे कोई दिक्कत आ पाई। सो फ्रेंड्स, हमें अपने यूनिक पोजीशन की वैल्यू को समझना है, हमें कोई भी अनएथिकल एक्टिविटीज़ नहीं करना है जिसकी वजह से हमें या फिर onpassive को कोई दिक्कत हो पाए। प्लीज़ अपने यूनिक पोजीशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझिए एंड उसकी वैल्यू को समझिए एंड आप यूँ समझिए कि आप onpassive के फाउंडर हैं तो आपको एक दूसरे के साथ कैसे बिहेव करना है एंड सोशल मीडिया पर आपको क्या पोस्ट करना है, क्या लिखना है, क्या बोलना है, उन सारी चीज़ों की रिगार्डिंग हम सभी को यहाँ पर ध्यान जरूर रखना है फ्रेंड। एंड गुरसमिंदर सर ने एक बहुत ही अच्छी लाइन बोली है कि onpassive इंडिविजुअल्स के हाईएस्ट स्टैंडर्ड का कम्युनिटी बना रहा है। सो डेफिनेटली आप यहाँ पर अपनी वैल्यू समझिए एंड आप किस कम्युनिटी का हिस्सा हो उसको हमेशा ध्यान में रखिए friend. And next line Gursminder sir ने बोला है, can we see more decline in founders count? क्या हम फाउंडर की संख्या में और गिरावट देख सकते हैं? डेफिनेटली फ्रेंड, हम देख सकते हैं। अगर हम अपने एक्टिविटीज़ को ध्यान में नहीं रखेंगे, अगर हम अपने बिहेवियर को ध्यान में नहीं रखेंगे, सो डेफिनेटली यहाँ पर जो नंबर है यहाँ पर डिक्रीज हो सकता है। सो अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी को, अपने यहाँ पे बिहेवियर को ज़रूर ध्यान रखिए फ्रेंड, राइट। सो onpassive में ये हम सभी की जिम्मेदारी है कि हम onpassive में क्या करते हैं, अच्छा करते हैं, बुरा करते हैं, ये सब हमारी जिम्मेदारी है क्योंकि हम onpassive के फाउंडर हैं जो हमेशा onpassive में आपकी प्रेजेंस को रिफ्लेक्ट करता है। आप क्या करते हैं, अच्छा करते हैं, बुरा करते हैं, ये सारी चीज़ें आपको onpassive में आपके प्रेजेंस को रिफ्लेक्ट करता है। तो अपनी जिम्मेदारी को समझिए फ्रेंड, अपनी वैल्यू को समझिए, आपको एक यूनिक पोजीशन मिली हुई है। एंड आज onpassive में जो कुछ भी हो रहा फ्रेंड, तो इसके लिए हमें अपनी कंपनी यानी कि onpassive पर, सीईओ पर एंड खुद पर प्राउड फील करना चाहिए, क्योंकि हम जो कुछ भी कर रहे हैं onpassive में वो हम अपने भलाई के लिए कर रहे हैं, अपने लिए कर रहे हैं एंड फ्यूचर के लिए कर रहे हैं फ्रेंड। तो जो भी चीज़ें हो रही हैं उसको समझिए, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझिए एंड एक चीज़ ध्यान रखिए फ्रेंड कि हमारे एंड आपके अच्छे दिन onpassive में आने वाले हैं। तो इन सारी चीज़ों को समझते रहिए फ्रेंड, अपने बिहेवियर को ज़रूर ध्यान रखिए एंड सोशल मीडिया पे आप किस तरीके से आप बिहेव करते हैं एक दूसरे के साथ में, onpassive के साथ में आप क्या पोस्ट करते हैं, क्या लिखते हैं, क्या बोलते हैं, उन सारी चीज़ों को तो आप ध्यान में रखिए, क्योंकि आप onpassive के फाउंडर हैं एंड ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप onpassive को किस तरीके से प्रेजेंट करते हैं सोशल मीडिया पे या फिर कहीं और। सो ये थे फ्रेंड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो गुरसमिंदर सर ने बैक ऑफिस में पोस्ट किया था। मुझे लगा कि आप सभी के साथ में शेयर करना चाहिए। आई होप मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया एंड आप लोग अच्छे से समझ पाए होंगे। वीडियो अच्छी वीडियो को लाइक कीजिएगा, इंपॉर्टेंट लगे फ्रेंड को शेयर कीजिएगा एंड चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।